क्या अब Rahul Gandhi को लेकर पत्रकार सवाल भी नहीं कर सकता है? क्या महज Rahul Gandhi पर सवाल करने से पत्रकार पर हमला हो गया है? ये सुनकर आपको भी शौक लगा होगा, लेकिन इस वक्त जो खबरें चल रही हैं वो यही है, क्योंकि बताया जा रहा है कि महज Rahul Gandhi से सवाल पूछने पर एक पत्रकार पर हमला हो गया है, जिसके बाद सियासत में घमासान मचा हुआ है। तो क्या कुछ पूरी कहानी है, सब कुछ आपको बताते हैं। नमस्कार, capital TV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट।
क्या सवाल पूछने की वजह से पत्रकार पर हुआ हमला? Sam Pitroda के बयान से क्यों गर्मा गई सियासत?
Indian Overseas Congress के फिर से अध्यक्ष बने Sam Pitroda हुआ तो हुआ बयान को लेकर चर्चा में रहे थे। अब उनके कार्यक्रम में Rahul Gandhi और Sam Pitroda से सवाल पूछने पर एक पत्रकार के साथ मारपीट की गई है। तो वो ये कहकर अपना पीछा छुड़ा रहे हैं कि मारपीट के बारे में मुझे नहीं पता। Sam Pitroda ने कहा कि पत्रकार को मारपीट के मामले को सार्वजनिक करने से पहले मुझसे बात करनी चाहिए थी। अब आपको पूरी कहानी बताते हैं कि कैसे और कहां से शुरू हुई। दरअसल एक पत्रकार Rohit Sharma ने दावा किया है कि जब उन्होंने Sam Pitroda से ये सवाल किया कि क्या Rahul Gandhi अमेरिका में बांग्लादेशी हिंदुओं पर हो रहे हमलों का मुद्दा उठाएंगे, तो Congress कार्यकर्ता भड़क गए। इसके बाद उनका मोबाइल छीन लिया गया और उनसे इंटरव्यू डिलीट करने के लिए कहा गया। Rohit Sharma का दावा है कि इस दौरान उनके साथ धक्का मुक्की और मारपीट की गई। वहीं इस घटना को लेकर Sam Pitroda ने कहा कि
मुझे इस घटना की कोई भी जानकारी नहीं थी। वो उस समय जल्दी में थे और उन्हें कहीं और जाना था, इसलिए वो Rohit Sharma से मिलकर निकल गए। मुझे कोई भी जानकारी नहीं है, मैं वहां पर मौजूद नहीं था। अगर ऐसा हुआ है तो मैं इसकी जांच करूंगा।
पित्रोदा ने प्रेस की स्वतंत्रता का दिखावा करते हुए कहा कि रोहित को मामले को सार्वजनिक करने से पहले मुझसे बात करनी चाहिए थी। पित्रोदा ने आगे कहा कि मैं किसी भी प्रकार की हिंसा या दुर्व्यवहार का समर्थन नहीं करता। मैं चाहता हूं कि Rohit Sharma पहले मुझसे बात करते, बजाय इसके कि उन्होंने सार्वजनिक रूप से मामला उठाया। आपको बता दें कि Congress नेता Rahul Gandhi विदेश में जाकर अफवाह उड़ाते हैं कि भारत की मौजूदा सरकार के शासन में देश में पत्रकारिता की स्वतंत्रता कम हो गई है। वो अपनी हर अमेरिकी यात्रा में इस बात को दोहराते भी हैं, लेकिन Rahul Gandhi के टीम के लोग ही मनमाफिक सवाल नहीं पूछने पर पत्रकारों के साथ मारपीट करते हैं और उनके मोबाइल तक छीन लेते हैं। इस पूरी घटना में खुद Rahul Gandhi का निजी सचिव अलंकार भी शामिल था।
पत्रकार Rohit Sharma ने अपने लेख में बताया है कि अपनी तैयारी के हिस्से के रूप में मैंने Indian Overseas Congress यानी आईओसी की अध्यक्ष Sam Pitroda से संपर्क किया। मैंने पहले भी उनका साक्षात्कार लिया है। सैम इंटरव्यू देने के लिए तैयार हो गए। शाम करीब साढ़े सात बजे मैं टेक्सास के इरविंग में रिट्स कार्लटन पहुंचा। वहां मुझे सैम की विला में ले जाया गया, जहां करीब तीस लोग बैठे थे, जिनमें भारत से आए कुछ लोग भी थे। इसके बाद पत्रकार शर्मा इंटरव्यू रिकॉर्ड करने के लिए अपना फोन सेट किया और Rahul Gandhi की यात्रा पर चर्चा करने लगे थे। इस दौरान Sam Pitroda ने उनके चार सवालों का सहजता से जवाब दिया। उन्होंने आखिरी सवाल पूछा कि क्या Rahul Gandhi अमेरिकी सांसदों के साथ अपनी बैठकों के दौरान बांग्लादेश में मारे जा रहे हिंदुओं का मुद्दा उठाएंगे। इस सवाल का जवाब देने से पहले Sam Pitroda ने कहा कि ये राहुल और सांसदों पर निर्भर है कि वो तय करें कि उन्हें क्या प्रासंगिक है। मैं उनकी तरफ से नहीं बोल सकता, लेकिन इसी बीच वहां पर बैठे लोग हंगामा करने लगे।
इतना ही नहीं, Rohit Sharma ने कहा कि राहुल की टीम के एक सदस्य ने मेरा फोन छीन लिया और चिल्लाने लगा, बंद करो, बंद करो, साक्षात्कार बंद करो। सैम भी मेरी तरह घबराए हुए थे और लोगों से शांत रहने की अपील कर रहे थे। हालांकि Rahul Gandhi के टीम के लोग और समर्थकों ने उनकी बात नहीं मानी और मेरा माइक छीनने लगे। मैंने विरोध किया और उन्होंने मोबाइल की रिकॉर्डिंग बंद कर दी। इस हंगामे के बीच ही Sam Pitroda को Rahul Gandhi से मिलने के लिए एयरपोर्ट ले जाया गया। हालांकि कमरे में कम से कम पंद्रह लोग रह गए। उन्होंने मुझसे साक्षात्कार से अंतिम प्रश्न हटाने के लिए कहा। मैं उन्हें समझाता रहा कि प्रश्न में कुछ भी विवादास्पद नहीं है और उनकी हरकतें गलत हैं। इसके बावजूद वो अड़े रहे और मेरा फोन लेकर उसमें खोजबीन करने लगे। इसके बाद उन लोगों ने उस साक्षात्कार को पत्रकार की फोटो लाइब्रेरी से डिलीट कर दिया, लेकिन वो डिलीट फोल्डर में रह गया और उसे खोलने के लिए पत्रकार के फेस आईडी की जरूरत थी। रोहित ने बताया कि जब मैं वहां बैठा था तो दो आदमी मेरे बगल में खड़े थे। उनमें से एक ने चुपके से मेरा फोन मेरे चेहरे के पास लाया और मेरी सहमति के बिना उसे अनलॉक कर दिया। उसके बाद उन्होंने डिलीट किए गए फोल्डर से इंटरव्यू को डिलीट करना शुरू कर दिया। आईक्लाउड भी चेक किया। रिकॉर्डिंग के दौरान फोन एयरप्लेन मोड में था, इसीलिए वीडियो सिक नहीं हो पा रहा था। इस तरह वो लगभग आधे घंटे तक हर तरह की हरकत करने के बाद शांत बैठ गए। हालांकि इसके बाद भी वो फोन नहीं लौटाए और उसे चार दिनों तक अपने पास रखा। इस तरह संवाददाता Rohit Sharma के साथ Rahul Gandhi की टीम के लोगों ने जबरदस्ती की और प्रेस की स्वतंत्रता को हर तरह से कुचलने की कोशिश की है। अब Sam Pitroda कह रहे हैं कि वो प्रेस की स्वतंत्रता का सम्मान करते हैं। वो भी इस तरह की पत्रकार को पहले वो भी इस तरह की पत्रकार को पहले Sam Pitroda से बताना चाहिए था कि वो इस मुद्दे को सार्वजनिक मंच पर रखे भी या ना।
सैम को सीधे-सीधे बताना चाहिए कि उनका जो इंटरव्यू Rohit Sharma ने रिकॉर्ड किया वो कहाँ है।
विवादों में रहते हैं Sam Pitroda.
Rahul Gandhi और Congress के लिए कई बार मुसीबत बन चुके Indian Overseas Congress के चेयरमैन Sam Pitroda भी हाल ही में एक बार फिर पार्टी में शर्मिंदगी का कारण बन गए। Rahul Gandhi की अमेरिका यात्रा के पहले ही दिन अब प्रवासी भारतीयों को संबोधित करते हुए पित्रोदा ने Rahul Gandhi की तारीफ करते हुए उन्हें पप्पू कहकर सब गुड़ गोबर कर दिया। उन्होंने कहा कि Rahul Gandhi का एजेंडा बड़े मुद्दों को सुलझाने का है, उनके पास ऐसा विजन है जिसके लिए बीजेपी करोड़ों रुपए खर्च करती है। उन्होंने आगे कहा कि
मैं आपको बता दूं कि वो पप्पू नहीं है बल्कि बहुत पढ़े लिखे हैं। वो स्ट्रेटजिस्ट हैं जिसका किसी भी विषय पर गहन अध्ययन है। Rahul Gandhi की छवि अब एक तेज तर्रार नेता के तौर पर उभर रही है।
भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने भी उन्हें पप्पू कहना छोड़ दिया है। ऐसे समय में उस पुरानी बात को दोहराकर उन्होंने फिर से एक बार Rahul Gandhi के पप्पू होने की बात पर बहस छेड़ दी। राजनीतिक गलियारों में पित्रोदा की इस मासूमियत पर बहस छेड़, छिड़ गई थी। कुछ लोग कह रहे हैं कि असल में Rahul Gandhi और Congress के नेता वास्तव में पप्पू ही है, जो Sam Pitroda से छुटकारा नहीं पा रहे हैं। अभी इसी हफ्ते पित्रोदा ने एक बयान में Rahul Gandhi को राजीव गांधी से भी होशियार और तेज नेता बता दिया था। सबसे बड़ी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी ने Rahul Gandhi को पप्पू कहना छोड़ दिया है। हाल फिलहाल में ऐसा उदाहरण नहीं मिलता है जब बीजेपी की टॉप लीडरशिप में से किसी ने भी Rahul Gandhi को पप्पू कहा हो। संसद में पीएम नरेंद्र मोदी ने जरूर उन्हें बालक बुद्धि बोला था, पर पप्पू जैसे पर्सनल आक्षेप करने से पार्टी नेता बच रहे हैं। मतलब साफ है कि Rahul Gandhi के खिलाफ अब बीजेपी व्यक्तिगत हमले करने से बच रही है। सवाल उठता है कि ऐसे समय में क्यों Rahul Gandhi को पप्पू बोलकर Sam Pitroda ने बीजेपी को एक और मौका दिया Congress पर आक्षेप करने का। ऐसे समय में जब Congress Rahul Gandhi का इमेज मेकिंग कर रही है, Sam Pitroda को इस तरह के ब्लंडर के लिए दोषी ठहराकर बाहर का रास्ता क्यों नहीं दिखाया जा रहा? कहा जाता है कि एक गलती करने पर माफी दी जाती है, पर बार-बार गलती करने पर तो अपने बच्चे को भी माफ नहीं किया जाता। Congress नेता मणिशंकर अय्यर दिग्विजय सिंह को काबू में कर सकते हैं, तो फिर Sam Pitroda पर आखिर इतनी रहम क्यों की जा रही है? यही नहीं, भारतीयों पर नस्ली टिप्पणी करने के बाद Congress ने पित्रोदा से रिजाइन मांग लिया था, पर आश्चर्यजनक रूप से लोकसभा चुनाव के बाद उनकी बहाली फिर उसी पद पर हो गई। ये समझ में नहीं आता है कि कोई शख्स अगर पार्टी को लोकसभा चुनाव में नुकसान पहुंचा सकता है तो क्या राज्य विधानसभा चुनाव में वो पार्टी को नहीं नुकसान पहुंचाएगा? जाहिर है कि ये सवाल उठेगा ही कि Sam Pitroda आखिर क्यों पार्टी पर बोझ बने हुए हैं।
क्यों Sam Pitroda Congress के लिए हैं जरूरी?
दरअसल Congress चाहती है कि जिस तरह बीजेपी को देश में घेरा जा रहा है, उसी तरह विदेशों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और आरएसएस को भी टारगेट किया जाए। ये सभी जानते हैं कि Sam Pitroda Rahul Gandhi की विदेश यात्राओं के मुख्य आयोजक रहे हैं।
Rahul Gandhi अपनी विदेश यात्राओं के दौरान अक्सर शैक्षणिक संस्थानों में या विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञों के साथ बातचीत करते हैं। उनके पीछे पित्रोदा ही होते हैं। पित्रोदा की इस मामले की तारीफ करने होगी कि Rahul Gandhi विदेशों में जो भी बोलते हैं उसकी चर्चा विश्व स्तर पर होने लगती है। फरवरी मार्च 2023 में लगभग एक हफ्ते के यूके दौरे के वक्त राहुल की यात्रा, जिसको पित्रोदा ने इस तरह क्राफ्ट किया था कि जिसकी चर्चा वेस्ट की मीडिया में खूब हुई। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में संबोधन, लंदन में चौथम हाउस स्थित टैंक में चर्चा और मीटिंग का आयोजन पित्रोदा ने ही कराया था, जिसमें भारतीय मूल के लेबर पार्टी के सांसद वीरेंद्र शर्मा भी शामिल हुए थे। इन मीटिंग्स में Rahul Gandhi ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जमकर आलोचना की थी। जाहिर है कि पित्रोदा का विदेश में मजबूत नेटवर्क है, जिसे पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व देश के बाहर अपना संदेश फैलाने में फायदेमंद मानता है। पित्रोदा का विदेशों, विशेषकर पश्चिम के अकादमिक हलकों से अच्छा संबंध है। वो पार्टी को विदेशों में कार्यक्रमों की योजना बनाने में मदद करते हैं। राजनयिक समुदाय के भीतर भी उनके अच्छे संबंध हैं। इसी का सहारा लेकर Congress प्रवासी भारतीयों के साथ सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों पर बातचीत करने के नाम पर भारतीय जनता पार्टी को विदेश में टारगेट करती है। यानी Congress के लिए Sam Pitroda एक गले की फांस बन गए हैं, जिसे चाहकर भी Congress निकाल नहीं पा रही है। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।